Welcome friends, A R J Guru channel में आपका स्वागत है। साथियों, आज मैं आपको यूपीआई के बारे में बताऊंगा कि यूपीआई होता क्या है, क्योंकि मैंने एक वीडियो के अंदर यूपीआई के ज़रिए पेमेंट किया है और हमारे कुछ साथियों ने पूछा है कि यूपीआई क्या होता है और किस तरह से काम करता है, तो उनके लिए यह वीडियो बना रहा हूँ मैं। तो इसके लिए सबसे पहले अपन अपने मोबाइल के ऊपर चलते हैं। ये मेरा मोबाइल है, यहाँ पे मैंने प्ले स्टोर के अंदर सर्च कर रहा हूँ मैं भीम। और भीम आप जानते हैं, भीम एक एप्लीकेशन है जो भारत सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। आप देख सकते हैं इसका ये जो आइकन है, इसी आइकन वाला भीम एप्लीकेशन आप इंस्टॉल करें। इससे मिलता जुलता कोई दूसरा आइकन वाला एप्लीकेशन इंस्टॉल नहीं कर लेवें। जैसा मैंने इंस्टॉल किया है, इसको ओपन करता हूँ। अब आप देखेंगे कि ओपन करने पर ये अपने सामने इस तरह का इंटरफेस नज़र आता है, भारत इंटरफेस फॉर पेमेंट। इस तरह से माने इस तरह का एक इंटरफेस होता है। उसके बाद में अपने ये लैंग्वेज के लिए बोलता है, यहाँ इंग्लिश के साथ मैं नेक्स्ट कर देता हूँ और अब यहाँ पे फिर नेक्स्ट करता हूँ। और अब ये अपने को कुछ अपने फीचर के बारे में बता रहा है, सिक्योर, सिंपल, सुपर फास्ट, और इससे चौबीस घंटे सातों दिन सुविधा उपलब्ध है। और इसके अलावा आप क्यू आर कोड से भी भुगतान कर सकते हैं। ये सारी कुछ अपनी फैसिलिटीज़ के बारे में बता रहा है। अब नेक्स्ट करते हैं और उसके बाद में let's get started पे क्लिक करते हैं। अब ये परमिशंस के लिए बोलता है, तीन परमिशन है, तीनों को अलाउ कर देते हैं। तीनों परमिशन मैंने अलाउ कर दी है। अब आप देखेंगे कि मेरे मोबाइल में दो सिम कार्ड है। ये पूछ रहा है कि कौन से सिम कार्ड से आपका बैंक में खाता है, यानी जो मोबाइल के अंदर जो खाते हैं, जो बैंक में खाते हैं, वह सिम कार्ड कौन से नंबर पे है, एक नंबर या दो नंबर। तो मेरे दो नंबर है तो मैं दो नंबर सेलेक्ट किया और नेक्स्ट करता हूँ। अभी आप देख सकते हैं कि ये एक वेरिफिकेशन के लिए डेढ़ रुपये जो मैसेज का है वो कटा है और मोबाइल नंबर वेरीफाई हो गया है। अब पासकोड सेलेक्ट करना होता है, चार अंकों का पासकोड इस एप्लीकेशन के लिए, सेफ्टी के लिए। तो ये पासकोड मैं बनाता हूँ, लेकिन सेफ्टी के लिए वीडियो थोड़ा देर रोक देता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि मैंने तीन अंक सेट कर दिए हैं। अब मैं चौथा अंक सेट कर देता हूँ। ये मैंने चार अंक सेट कर दिए हैं और नीचे की तरफ यहाँ पे सही का निशान है, यहाँ पे क्लिक करते हैं और ये दोबारा कंफर्म करवाएगा आपका पासकोड।
और जैसे ही आप दोनों बार जब पासकोड लगाएंगे उसके बाद में इस तरह से ये डाटा फेच करता है और डाटा फेच करने के लिए बोलता है कि आप अपने कौन से बैंक को सिलेक्ट करना चाहेंगे। तो यहाँ पे आप अपनी एक बैंक सिलेक्ट करें, जैसे कि मैं बैंक ऑफ बड़ौदा सेलेक्ट करता हूँ। ये आप देख सकते हैं कि इस तरह से बैंक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन पे क्लिक करना है। आप अपनी कोई भी बैंक सेलेक्ट कर सकते हैं, भले ही आप स्टेट बैंक या पी एन बी या कोई और जो आपकी बैंक में खाता है वो आप सेलेक्ट करें। उसके बाद में आप इस तरह से आपके सामने बैंक आती है। यहाँ पे आपके खाते के अंतिम चार अक्षर दिखाई देंगे आपको और यहाँ पे अपने बैंक के I F S C code नज़र आएंगे। मैंने सुरक्षा की दृष्टि से इनको हाइड कर रखा है। और उसके बाद में आपको इसके ऊपर क्लिक करना है, बैंक के ऊपर, और बैंक के नाम के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने ये इस तरह से ओपन होता है। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा कि आप अपना यूपीआई कोड किस तरह से बना सकते हैं और यूपीआई कोड बनाने के बाद में आपको उस तरह से उसको किस तरह से काम में लेना होता है। तो यूपीआई कोड बनाने के लिए आप सबसे पहले यहाँ पे प्रोफाइल जो आपको नज़र आ रही है, इस प्रोफाइल पे क्लिक करें और प्रोफाइल पे क्लिक करने पर आपके सामने ये प्रोफाइल नज़र आती है। साथियों, जैसा कि मेरा एक यूपीआई कोड बनाया हुआ है वो यहाँ पे शो हो रहा है, लेकिन मैं आपको बनाना बताऊंगा कि आप किस तरह से बनाएं। तो आपके यहाँ पे नीचे की तरफ ऐड यूपीआई आईडी लिखा हुआ नज़र आता है, ऐड यूपीआई आईडी। आप इस ऐड यूपीआई आईडी के ऊपर क्लिक करें। ऐड यूपीआई आईडी पे क्लिक करने पर आपके सामने ये इंटरफेस नज़र आता है। यहाँ पे हो सकता है कि आपका नाम नज़र आए या आपके नंबर नज़र आए। सामान्यतः यहाँ पे आपका नाम नज़र आता है और at the rate U P I, जैसे कि आपका नाम राकेश है तो Rakesh at the rate U P I नज़र आएगा। आप यहाँ चेक अवेलेबिलिटी पे क्लिक करें और यहाँ पे चेक करें कि आपके नाम से किसी ने पहले से बना रखी है या नहीं। जैसे कि मान लो कि नॉर्मली नाम जैसे राकेश, सुरेश, इस तरह के नाम के ऊपर किसी ने यूपीआई पहले बना रखा होता है तो आपको यहाँ पे नीचे की तरफ सजेशंस मिलते हैं कि आप इस नाम से भी यूपीआई बना सकते हैं। जैसे आपका नाम राकेश है तो राकेश पचपन जीरो सात या इस तरह से कुछ ना कुछ आपको एंटिक यहाँ पे मिलता है। उनको आप सजेशन को आप चुन सकते हैं और यहाँ पे कंफर्म कर सकते हैं। लेकिन जैसा कि मैं आपको एक सलाह देना चाहूँगा कि आपके मोबाइल नंबर एक यूनिक होते हैं, जो आपके पास हैं वैसा शायद इंडिया शायद क्या बिल्कुल भी इंडिया के अंदर किसी के पास नहीं है वह मोबाइल नंबर। इसलिए आप अपना मोबाइल नंबर को यूपीआई के रूप में काम में ले सकते हैं।
और यूपीआई के रूप मोबाइल को जब आप यूपीआई के रूप में काम में लोगे तो वह अवेलेबिलिटी चेक करने की ज़रूरी नहीं है, क्योंकि वह आपका यूनिक है और उसको आप कंफर्म करके बना सकते हैं। अब उसके बाद में आपका ये जो यूपीआई है वो काम करने लगता है। जैसे ही आप कंफर्म पे क्लिक करेंगे तो ये click confirm to create U P I I D इस तरह से आपके सामने आता है। यहाँ पे आप दोबारा कंफर्म के ऊपर क्लिक करें और दोबारा कंफर्म करते ही आपकी जो यूपीआई आईडी है वो क्रिएट हो जाती है। अब उस यूपीआई आईडी से आप पैसे भेज सकते हैं और पैसे प्राप्त कर सकते हैं। अब आपकी जो यूपीआई आईडी है वो आप प्रोफाइल में जाके चेक कर सकते हैं, देख सकते हैं अपनी यूपीआई आईडी को। इसके लिए आप प्रोफाइल पे क्लिक करें। प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करते ही आपके सामने ये आपकी यूपीआई आईडी नज़र आती है। साथियों, जैसे कि मेरी दो यूपीआई आईडी क्रिएट हो गई है, एक यूपीआई आईडी मेरे पहले थी और एक अब बनी है, तो दोनों यूपीआई आईडी मेरे यहाँ पे हैं। ये आपको दिख रही है पहली यूपीआई आईडी और ये अब जो मैंने बनाई है ये मेरी प्राइमरी हो गई है। अब मैं इसको प्राइमरी उसको ही बनाता हूँ जो मेरे नॉर्मली मैं काम में लेता हूँ। तो यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको बनाऊँगा और ये मेरी दूसरी यूपीआई आईडी जो है वो आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से दूसरी यूपीआई आईडी है मेरी। तो दो यूपीआई आईडी मेरी क्रिएट हो गई। यहाँ पे जो आपका नज़र आता है नाम या मोबाइल नंबर जो भी है at the rate U P I लगा हुआ, आप इसको नोट कर लें, ये आपके बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। ये आपको ऊपर की तरफ क्यू आर कोड नज़र आता है। ये क्यू आर कोड जो है, ये क्यू आर कोड क्या होता है इसके लिए मैंने एक वीडियो बना रखा है अलग से कि क्यू आर कोड होता क्या है, और पूरी अच्छे से मैंने एक जानकारी बता रखी है इसके बारे में। तो वह वीडियो आप देखने के लिए मेरे इस चैनल के अंदर आप ढूंढ लें वह वीडियो क्यू आर कोड वाला, तो आप समझ जाएंगे क्यू आर कोड होता क्या है, किस तरह से काम में लिया जाता है। और क्यू आर कोड की सहायता से आप पैसे भेज भी सकते हैं, प्राप्त भी कर सकते हैं। और यह क्यू आर कोड आप यहाँ डाउनलोड पे क्लिक करके डाउनलोड भी कर सकते हैं अपना। अब मैं आपको बताता हूँ कि यूपीआई कोड किस तरह से काम करता है, क्योंकि अभी तक तो आपने ये सीखा है कि यूपीआई कोड किस तरह से बनाया जाता है। अब काम करने के लिए आपको जिस किसी पेज के ऊपर आपको पेमेंट करना होता है, जैसे कि मैंने पिछले वीडियो के अंदर आपको बताया था कि आर पी एस सी के फॉर्म भरते समय फीस का पेमेंट करते समय मैंने यूपीआई का इस्तेमाल बताया था, यूपीआई वाले ऑप्शन को चुना था। नोटबंदी के बाद में जिस किसी भी पेज के ऊपर आप जाते हैं पेमेंट करना होता है, वहाँ पर आपको यह फंक्शन मिलता है, यूपीआई का ऑप्शन ज़रूर मिलता है। आप किसी भी जगह यूपीआई से पैसे दे सकते हैं। यूपीआई से पैसे देने के लिए सबसे बड़ी बात यह है कि यूपीआई से पैसे देने के लिए आपके पास इंटरनेट का होना भी ज़रूरी नहीं है। आप अपने सामान्य छोटे बिना इंटरनेट वाले फ़ोन से भी आप पेमेंट कर सकते हैं। इसके लिए आप अपने मोबाइल फ़ोन के फ़ोन के अंदर आप डायल पैड के अंदर डायल करें स्टार डबल नाइन हस। जैसा कि मैं आपको ये प्रोसेस एंड्रॉयड मोबाइल के ज़रिए बता रहा हूँ, इसलिए मैं आपको ये सारी प्रोसेस इसी एप्लीकेशन के ज़रिए बताऊँगा कि आप किस तरह से इसके पिन तैयार करें और किस तरह से आप इसको काम में लेवें। और वीडियो के लास्ट में मैं आपको स्टार डबल नाइन हस वाला तरीका भी बता दूंगा। तो इसके लिए सबसे पहले आप अब अपने मोबाइल के इसके अंदर यहाँ पे बैंक अकाउंट वाला ऑप्शन जो है इस ऑप्शन को चुनें, यहाँ पे क्लिक करें। अब आपके यहाँ पे बैंक अकाउंट यहाँ पे शो होते हैं और आपको किसी भी एक बैंक का यूपीआई पिन तैयार करना होता है तो आप किसी भी बैंक को चुन सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे मेरे स्टेट बैंक सबसे ऊपर की ओर आ रहा है और इसका यूपीआई पिन करने के लिए, यूपीआई पिन सेट करने के लिए यहाँ पे ऑप्शन आ रखा है। आप चाहें तो यहाँ ये तीन डॉट जो है यहाँ पे क्लिक करके किसी भी अपना बैंक है वो दूसरा बैंक सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे तीन बिंदी पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे चेंज बैंक अकाउंट ये ऑप्शन आता है। यहाँ से करके आप चाहे स्टेट बैंक के अलावा ये जैसे नीचे पी एन बी है, यूनियन बैंक है, आप इनको भी चुन सकते हैं। लेकिन मैं आपको अभी स्टेट बैंक का ही यूपीआई पिन आपको तैयार करके बताता हूँ। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले सेट यूपीआई पिन इस पर क्लिक करता हूँ। अब आपके सामने ये इस तरह से ओपन होता है। यहाँ पे आपको अपने एटीएम या डेबिट कार्ड जो है उसके अंतिम छः अक्षर, अंतिम छः अक्षर ध्यान दीजिए, अपने एटीएम या डेबिट कार्ड के अंतिम छः अक्षर यहाँ पे एंटर करने हैं। और यहाँ पे नीचे की तरफ आपको वह कब कब तक वैलिड है, कब तक वैध है, वह तारीख लिखनी है। ध्यान रखें एम एम वाई वाई में लिखें। महीना लिखना है, जैसे कि तीसरा महीना है तो जीरो थ्री, और जैसे कि दो हज़ार बाईस है तो सिर्फ बाईस लिखें और वह एंटर करें। मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। तो यहाँ पे मैंने अपने एटीएम कार्ड के अंतिम छः अक्षर यहाँ पे भरे और यहाँ पे मैस्ट्रो कार्ड सिलेक्ट किया और करते ही यहाँ पे जो नीचे जो डेट पूछ रहा था वैलिड, वो यहाँ से हट गई है। लेकिन साथियों यहाँ पे अक्सर एक गलती कर देते हैं, वो गलती मैं आपको पहले बता देता हूँ कि यहाँ अपने छः अंकों के डेबिट कार्ड भरने के बाद में अपना कार्ड के ऊपर देखें, अगर कार्ड मैस्ट्रो कार्ड हो तभी आप इसको चेक करें, तभी आप इसको सिलेक्ट करें, क्योंकि मैस्ट्रो कार्ड के ऊपर यहाँ पे अंतिम दिनांक नहीं लिखी हुई होती है। इसलिए जब आप इसको सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ से अपने आप आप देखते हैं कि यहाँ पे जो अंतिम तारीख, जो वैलिडिटी जो थी, वह ऑप्शन यहाँ से हट गया है। लेकिन अब जो नए कार्ड आ रहे हैं वह मैस्ट्रो कार्ड नहीं होते हैं, वह मास्टर कार्ड, वीज़ा कार्ड इस तरह के होते हैं और उनके ऊपर यहाँ पे अंतिम दिनांक लिखी हुई होती है। तो आप इसको सिलेक्ट नहीं करें और यहाँ पे अंतिम दिनांक भरें। और यहाँ पे अब मैं इस चेक वाले बॉक्स के ऊपर क्लिक करता हूँ।
और तुरंत ही आपके मोबाइल पे मैसेज आ जाएगा। जैसे कि यहाँ पे मेरे मोबाइल पे मैसेज आ गया और यहाँ पे ओ टी पी अपने आप यहाँ पे आ गई है। और यहाँ पे उसके बाद में आपको U P I pin set करना होता है। यहाँ पे मैंने U P I pin set कर लिया है। सेफ्टी के लिए, सुरक्षा के लिए मैंने थोड़ा वीडियो बीच में रोक कर उसके बाद में सेट किया है। ये ऐसा पिन आप सेट करें जो हमेशा आपको याद रख रख सकें आप। छः अंकों का कोड होगा और ध्यान रखें ये किसी को नहीं बताएं, क्योंकि ये अगर आपके पता हो तो आपके खाते से पैसे निकाले जा सकते हैं। ये एक आपके A T M pin card की तरह है। जैसे आप ए टी एम जब आप काम में लेते हो तब ए टी एम का पिन कार्ड जो होता है, उसी तरीके से ये आपका यू पी आई का पिन है। यह यू पी आई का पिन आप जब यू पी आई के ज़रिए पैसे भुगतान करते हैं तो यही यू पी आई के पिन आपको ज़रूरी होते हैं। जैसे आपको किसी फ़ीस का भुगतान करना हो या कोई भी यू पी आई के ज़रिए आप किसी को पैसे भेजते हैं तो उस वक्त आपको ये पिन की आवश्यकता होती है। ऐसे रखें जो आपको हमेशा याद रह जाएं। अब मैं आपको ये सब सेट करने के बाद में आप यहाँ पे नीचे वाले सही के निशान जो है इस पर क्लिक करें। अब ये फिर से एक बार यू पी आई पिन है वो कंफर्म करने के लिए बोलता है। यहाँ पे मैं फिर से एक बार कंफर्म करता हूँ। अब से यहाँ पे सही का निशान है, इस पर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे मेरा यू पी आई कोड है वो तैयार हो गया है और जो एप्लीकेशन है ये पासकोड मांग रहा है। पासकोड यह वो कोड है जो आपने एप्लीकेशन इंस्टॉल करते ही जो आपने सेट किया था। अब आप जब भी इस एप्लीकेशन को खोलोगे यह पासकोड आपको लगाना होगा। ये आपकी सुरक्षा के लिए है। जैसा कि मान लो आपका मोबाइल कहीं खो जाए तो वह जैसे ही यू पी आई वाले इस भीम ऐप को खोलता है कोई तो यह उसके पासकोड मांगता है। एक तरीके से ये जो आप स्क्रीन के अंदर आप सिक्योरिटी कोड लगाते हो उसकी तरह होता है ये। तो यहाँ पे वह अपने पासकोड लगाएं। अब आप देख सकते हैं कि मैंने अपना यू पी आई पिन जो है वह भी सेट कर लिया है और अपनी यू पी आई I D भी बना ली है। अब उसको किस तरह से यहाँ पे बिना इंटरनेट की सहायता से काम में ले सकते हैं यह आपको बताता हूँ। इसके लिए आप अपने मोबाइल के अंदर डायल करें स्टार डबल नाइन हस। जब आप star double nine hash dial करेंगे तो आप यहाँ पे उसके बाद में अपने जो सिम कार्ड है, जैसे कि मेरा दो नंबर सिम कार्ड है तो यहाँ पे मैं दो नंबर सिम कार्ड से इसको डायल करता हूँ। अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ यू पी I code जो है उसके ज़रिए हम किसी को पैसे भेज भी सकते हैं, रिक्वेस्ट भी कर सकते हैं, बैंक का बैलेंस भी चेक कर सकते हैं, my profile में जाके खाता बदलना वगैरह ये भी कर सकते हैं। अब जैसे आपको ये बताता हूँ कि मैंने पिछले वीडियो के अंदर आपको बताया था कि आपको भुगतान करना होता है तो किस तरह से करें। उसके लिए आप अपनी यू पी I I D जो बनाई थी आपने, आपके नाम के आगे at the rate U P I लगा के, वह I D आप वहाँ पे दर्ज करें जहाँ पे आपको भुगतान करना होता है। और जैसे ही आप वहाँ पे दर्ज करते हैं उसके बाद में आप थोड़ी देर बाद अपने मोबाइल से star double nine hash dial करें।
स्टार डबल नाइन हैश आप जैसे डायल करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने यहाँ पे जो आ रहा है यहाँ पे आ जाएगा, जो भुगतान करने के लिए होता है वह भुगतान आ जाएगा। और यहाँ पे आपको अपना जो पिन आपने तैयार किया था ना यूपीआई पिन, वह आपको यहाँ एंटर करना होता है। और यूपीआई पिन एंटर करने के बाद यहाँ जैसे ही सेंड करते हैं तो आपकी वो फ़ीस जो है संबंधित फॉर्म की वह जमा हो जाती है। इस तरीके से आप इसको काम में ले सकते हैं। कई बार साथियों ये होता है कि जब फॉर्म वगैरह ज़्यादा भरे जाते हैं तब बैंक सर्वर बिजी होता है और आपका यहाँ से नहीं भरा जाता है और उसमें आ जाता है बैंक सर्वर is busy. तो उस टाइम पे आपके अगर पैसे कट जाते हैं खाते से तो आप टेंशन नहीं लेवें, चौबीस घंटे के भीतर आ जाते हैं। मेरे खुद के ऐसे एक बार हो गया था कि जो जो मैं आपको हेडमास्टर भर्ती वाला फॉर्म के अंदर आपको बताया था उसके अंदर मेरे जो भुगतान है वो एक बार कट गया था और चौबीस घंटे बाद मुझे मिला था। तब उस आप उसकी बिल्कुल भी चिंता नहीं करें। और उम्मीद करता हूं कि आप इस वीडियो के अंदर काफ़ी कुछ यूपीआई के बारे में जाने होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगता हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर कुछ पूछना हो तो कमेंट करके मुझे ज़रूर पूछें। आज के वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ आपसे फिर मिलेंगे। धन्यवाद।